अगरतला के नागी चेरा इस्तित होटी कल्चर रिसर्च कंप्लेक्स में आज तिरपुरा पहले और गौहाटी के बाद पुर्वतर शेत्र के दूसरे इंटीग्रेटेड पेक हाउस का उधखाटन किया गया मुख्यमंत्री मानिक सहा ने पेक हाउस का उधखाटन किया मौके पर केंद्री क्रिसी तथा किशान कल्यांड राज्यमंत्री के अलाश चौधरी भी मौजूर थे दो करोंड 73 लाख रुपे की लागत से निर्मित स्पेक हाउस में अत्याधनिक पैकेजिंग फैसिलिटी है उम्मीद की जा रही है कि स्पेक हाउस की बदावलत फसनों की कटाई के बाद होने वाले नुकसान से काफी हद तक बचा जा सकेगा और अच्छी पैकेजिंग फसनों को बेचने में मददगार साबित होगी नौर्थिच लाइब से बात करते हुए मुख्यमंतरी मानिक सहा और केंद्री राजमंतरी कैलास चौधरी ने कहा कि मोदी सरकार किसानों की सामाजिक आर्थिक दसा में सुधार को लेकर प्रतिबत है अलिखे लिफस्टामाब का इसक आर्थिकुश्ड आर किसानों की सामाणिप Ramajad Heune मेर का झान भी जडे पतनी उके पर्फ़ोल जान उन्हालative, वीयल कोता इसक्राणों के जा फजू ही धिक साइन समय पर ब्रहूर से प्रफ़ का युटारे को प्रुषताः करें, तो धन्तुरा के लिव सहिंगे धिक साय मेरे पुराइस के वीयल ऐसे पर उनिय हुझे का था आज जैसा कि यहाँ पेकाउस का उद्गाटन किया गया है मानियम मुख्यमंतर जी के दवारा हम सबने किया है तो यह किसानों के जीवन में परिविर्तन करने वाले इसकी में और योजना है किसान खुद स्वर्टिंग, ग्रेडिंग और पैकिंग करें और यह सारी सुईधान पहुँचना किसान तक जरूरी था इसलिए आज सरकार की योजना, विभिन योजना नीचे पहुचे और किसान आत्मनिर पर हो हो और नौर्थ इस्ट के अंदर भी किसान आत्मंदिर पर हो रहा है और विशेश कर जो अपना ये राजी है इस राजी के अंदर भी जो तिरपूरा है तो तिरपूरा के अंदर तो बहुत समाना आज तिरपूरा का किशान है वो अपना उत्पादन को एक समय यह इंपोर्ट कर कर भी यहां पर अच्छा काम हो रहा है और निचे तरूप से खिसान है वो यहां का भी आत्म निर्वर बन रहा है देश का खिसान भी अपने आपको खुशाल महसूस करने लगा है